Hello students, today in this video we are going to learn usage and translation of past perfect continuous tense. आज के इस वीडियो में हम सीखने जा रहे हैं past perfect continuous tense के यूसेज और उसके translation. बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, ध्यान से देखें। इससे पहले हम आपको PRESENT TENSE और past tense के अन्य tenses की वीडियो जारी कर चुके हैं, जिनकी link आपको इस वीडियो के Description में मिल जाएगी। जरूर आप सभी वीडियो देखें, tense से संबंधित सारे डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। चलिए तो देखते हैं। आप जानते हैं tense के तीन प्रकार होते हैं, PRESENT TENSE, past tense, future tense, और फिर इन सभी को चार-चार भागों में बांटा जाता है। तो फिर past tense के चार प्रकार हो जाते हैं। Past indefinite tense, जिसको सिंपल past tense कहते हैं, past imperfect tense, जिसको कि दूसरा नाम past continuous tense या पास्ट प्रोग्रेसिव tense होता है, तीसरा past perfect tense। इन तीनों tense के वीडियो भी हम जारी कर चुके हैं, इस वीडियो के Description में आप देख सकते हैं। और इस वीडियो में हम ले रहे हैं past perfect continuous tense, यानी कि past tense का ला-, जो आखिरी प्रकार है चौथा, उसको हम लेने जा रहे हैं, सीखने जा रहे हैं। Past perfect continuous tense को यदि हिंदी में बोलें तो इसको पूर्ण निरंतर भूतकाल कहते हैं, पूर्ण अपूर्ण भूतकाल कह सकते हैं, या पूर्ण तात्कालिक भूतकाल कह सकते हैं। ये तीनों इसके हिंदी के नाम है, अलग-अलग नाम से आप इसको ग्रामर की बुक्स में देख सकते हैं। यदि यूसेज की बात करें तो past perfect continuous tense, इसके यदि नाम से आप देखें तो क्या लगता है आपको? इनका प्रयोग ऐसे एक्शंस कार्य के लिए होता है जो किसी निश्चित समय से, ध्यान दें, जो किसी निश्चित समय से पास्ट में जारी थे, अर्थात चल रहे थे, यानी भूतकाल में कोई काम हो रहा था किसी टाइम से और चल रहा था। हाँ, ये संभव है, ये ध्यान देने वाली बात कि समय नहीं भी दिया रहता है, कभी-कभी इस tense के वाक्यों में समय नहीं दिया रहता है। अर्थात ये बात कह सकते हैं, यह tense भूतकाल में एक निश्चित समय में कार्य का प्रारंभ होकर कुछ समय तक जारी रहकर समाप्त होना प्रकट करता है। यानी कोई निश्चित समय पर कार्य प्रारंभ हुआ, कुछ समय तक वो जारी रहा और फिर वो समाप्त हो गया। तो ये tense बताता है past perfect continuous tense। यहां पर ये ध्यान रखें, निश्चित समय के लिए सिंस फॉर का प्रयोग किया जाता है। <coughs> सॉरी, फॉर सिंस का प्रयोग होता है से के लिए, तक के लिए टिल का प्रयोग होता है। कभी-कभी दो टाइम आते हैं तो फ्रॉम से लेके टू तक का उपयोग आप कर सकते हैं। फॉर का प्रयोग पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है, जो समय अवधि होती है, दो घंटे से, दो महीने से, चार महीने से, दस दिन से, ठीक है ना, तो फिर हम फॉर लगाएंगे, for two hours, for ten days, for ten years, for a long time, for some time, इसके लिए हम फॉर का प्रयोग करते हैं। और सिंस का प्रयोग कहाँ होता है? पॉइंट ऑफ टाइम। ये बात आप ध्यान रखें, फॉर पीरियड ऑफ टाइम के लिए आता है, सिंस पॉइंट ऑफ टाइम के लिए आता है, यानी कोई निश्चित समय जिसमें समय का, टाइम का नाम आ जाए, जैसे तीन बजे, सोमवार, मंगलवार, जनवरी, फरवरी महीने का नाम, साल का नाम, नाम आ जाए तो फिर वो पॉइंट ऑफ टाइम हो जाता है। Since three o'clock, since morning, since Tuesday, since January, since two thousand, since last night, E T C, ये सब जो है सिंस का प्रयोग होता है। और सिंस फोर के प्रयोग की डिटेल यदि आपको जानना है तो हमने PRESENT PERFECT CONTINUOUS TENSE में भी सिंस फोर का प्रयोग होता है, वहां पर पूरा डिटेल में हमने समझाया है। आप उस वीडियो की, वीडियो को जरूर देखें, इस वीडियो के लिंक, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं आइडेंटिफिकेशन, पहचान। हिंदी वाक्य के अंत में क्या आता है तब हम ये पहचानें कि ये PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE है। तो ये देखें आप, इस tense के हिंदी वाक्य के अंत में क्या आता है? ता रहा था, ती रही थी या ते रहे थे, ठीक है, ता रहा था, ती रही थी, ते रहे थे। इनके ऐसे जब लास्ट में पहचान रहती है, लास्ट में हिंदी वाक्य में वर आता है वर्ब में, तो जरूरी नहीं है कि इसमें समय दिया गया हो, बिना समय के भी काम चल जाता है। परंतु ये समय का प्रयोग आप ध्यान रखें, इस tense में प्रत्यक्ष भी होता है और अप्रत्यक्ष रूप से भी समय का उपयोग होता है। समय का उपयोग जरूर होता है, चाहे वो प्रत्यक्ष हो या अप्रत्यक्ष रूप से हो, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली किसी न किसी प्रकार से टाइम का यूज होता है। अथवा यदि हम बात करें रहा था, रही थी, रहे थे आता है इस वाक्य के अंत में समय प्रकट करने वाले शब्दों के साथ, यानी कोई दी-, तीन साल से, चार घंटे से, पांच बजे से, छह महीने से, इस तरह का टाइम दिया है और रहा था, रही थी, रहे थे आया है, तो वो PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE होगा। हिंदी में इस tense के दो प्रकार के वाक्य बन सकते हैं। अब हम आपको एक खास बात बताने जा रहे हैं, देखें ध्यान से। एक तो ये वाक्य होंगे जिनके अंत में वर्ब में ता रहा था, ती रही थी, ते रहे थे आएगा। जैसे ये देखें, हम आजादी से पहले कई साल तक दिल्ली में रहते रहे थे। हम आजादी से पहले कई साल तक दिल्ली में रहते रहे थे। तो यहाँ पर हैड बीन का उपयोग होता है और फिर वर्ब में आईएनजी लगती है, ध्यान रखें। तो सिंगुलर सब्जेक्ट हो चाहे प्लूरल सब्जेक्ट हो, एक वचन करता हो या बहुवचन करता हो, यहाँ पर हैड बीन ही लगता है और वर्ब में आईएनजी लगती है। तो we had been living in Delhi for many years before independence, ठीक है ना। तो ता रहा था, ती रही थी, इस तरीके से आता है। एक तो ये सेंटेंस है। नेता जोश एवं खरोश के साथ वोट मांगते रहे थे।
Leaders had been canvassing with zeal and enthusiasm, zeal and enthusiasm यानी कि जोश खरोश के साथ। कुछ लोग उचित या अनुचित रूप से चुनाव जीतने का प्रयास करते रहे थे, ता रहा था, ती रही थी, करते रहे थे। Some persons had been trying to win the election by hook और by crook. By hook और बाई क्रुक यानी किसी न किसी प्रकार से कुछ भी हो जाए, करना ही है बस ये काम, इसके लिए बाई हुक और बाई क्रुक होता है। तो उचित या अनुचित रूप से। कुछ लोग दोहरी चाल चलते रहे थे। आप जानते हैं नेता लोग होते हैं, चुनाव होता है तो कई प्रकार के हथकंडे इस्तेमाल करते हैं। तो some persons had been playing a double game. इस तरह के सेंटेंस आप देखते रहे, ता रहा था, ती रही थी, तो हैड बीन और वर में आईएनजी के साथ में समय होगा, तो इस तरीके से करेंगे। अब यहाँ देखो दूसरे प्रकार के वाक्य इस tense में और कौन से होते हैं। इसमें एक प्रकार का वाक्य और बनता है, वो आप देखें, जिसकी क्रिया के अंत में भी क्या आता है, रहा था, रही थी, रहे थे, ये क्रिया के अंत में आता है। परंतु रहा था, रही थी तो आता है, परंतु उसके साथ में हमें एडजेक्टिव या नाउन आता है, वो ध्यान रखें आप, एडजेक्टिव में नाउन आता है और इस वाक्य में डिस्टेंट पास्ट का भाव, भाव रहता है। ठीक है, वह कई महीनों तक बीमार रही थी, यानी डिस्टेंट पास्ट है, कोई काम बहुत, अ, हुआ था पहले कभी, तो डिस्टेंट, इसमें नियर पास्ट नहीं है। तो यहाँ देखें आप कि एडजेक्टिव या नाउन का प्रयोग होता है। वह कई महीनों तक बीमार रही थी, she had been ill for many months. वह कई साल तक डॉक्टर रहा था, he had been a doctor for several years. तो यहाँ पर ये नाउन आ गया। तो इस तरह के सेंटेंस भी आपको उस tense में मिलेंगे। अब यहाँ देखते हैं हम past perfect continuous tense के जो वाक्य होते हैं उनका अफर्मेटिव, नेगेटिव और Interrogative Sentence का स्ट्रक्चर किस प्रकार से रहता है। तो आपके स्क्रीन पर है अफर्मेटिव सेंटेंस का जो फार्मूला है साधारण वाक्य का, वो इस तरीके से रहेगा कि आपको पहले सब्जेक्ट रखना है, हैड बीन रखना है। हैड बीन चाहे सिंगुलर सब्जेक्ट हो चाहे प्लूरल सब्जेक्ट हो, दोनों के साथ हैड बीन ही आएगी और फिर बर में आईएनजी आएगी। इसके बाद हम फॉर सिंस का प्रयोग करेंगे या कोई और टाइम फ्रीज आया है तो वो करेंगे, परंतु ध्यान रखें फॉर ऑल सब्जेक्ट्स, ये हैड बीन का प्रयोग सभी कर्ता सब्जेक्ट्स के लिए होता है। लोग 20 दिन से पूरी ताकत से काम कर रहे थे। पीपल हैड बीन वर्किंग, आप देख सकते हैं हैड बीन का प्रयोग हुआ है, बर में आईएनजी लगी है। People had been working with might and main, पूरी ताकत से, फॉर 20 डेज। लोग बहुत समय से सांसारिक लाभ की इच्छा कर रहे थे, बहुत समय से। देखिए आप टाइम का टाइम फ्रेज आते हैं इसमें। People had been desiring for the loaves and fishes for a long time. सांसारिक लाभ की चीजें होती हैं लोव्स एंड फिशेज। वह वहां 10 वर्ष से रह रहा था। He had been living there for 10 years. अब हम आपको बहुत से अफर्मेटिव सेंटेंस बता रहे हैं, ध्यान से देखें, आप बिल्कुल सीख जाएंगे। मैं शाम को खाली था परंतु मैं दिन भर काम करता रहा था।
कर रहा था। I was free in the evening. अब यहाँ देखे मैं शाम को खाली था, ठीक है, but I had been working the whole day. बर्फ दिन भर से लगातार गिरती आ रही थी। The snow had been falling continuously all day. Tanmay दो घंटे से टीवी देख रहा था। Tanmay had been watching TV for two hours. John वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे से इस घर में रह रहा था। John had been living in this house since 1998. वर्षा सुबह से हो रही थी, ये सेंटेंस बहुत आता है एग्जाम में। तो वर्षा वाले वाक्यों को हम इट से शुरू करते हैं। तो it had been raining since morning. Seema प्रातः नौ बजे से मेरा इंतजार कर रही थी। Seema had been writing for me since nine o'clock in the morning. वह दस साल से कारखाने को चला रही थी। She had been running the factory, factory चलाना, कारखाना चलाना, तो रनिंग आ जाता उसके लिए, फॉर टेन ईयर्स। पांच दिन तक तूफान चलता रहा था। The storm had been raging for five days. मैं खिड़कियां खोलकर दोपहर से सोता रहा था। I had been sleeping with windows open since noon. वह धीरे धीरे कमजोर होती जा रही थी। Gradually she had been growing weaker. कुछ महीनों तक वे बढ़ा चढ़ाकर व्यापार करते रहे थे। They had been doing a roaring trade for a few months. हमारे हवाई जहाज शत्रु के ठिकानों पर प्रहार करते रहे थे। Our aeroplanes had been striking the bases of the enemy. ठिकाने, शत्रु के ठिकाने यानी बेसेस, जो उनके बेस होते हैं, इसको फौजी भाषा में बोलते हैं। नेता लोग हमारी प्रार्थनाओं को सुनी अनसुनी करते रहे थे। Leaders had been turning a deaf ear to our requests. मैं इस निर्णय की प्रति शुरू से ही निर्णय के प्रति शुरू से ही आपत्तियां करता रहा था। I had been making objections to the decision since beginning. रात राम हमेशा अपने वचनों का पालन करते रहे थे। राम हैड ऑलवेज बीन, यहाँ ऑलवेज जब आ जाता है तो एडवर्ब्स ऑफ टाइम, तो उसको बीच में रखते हैं, हैड ऑलवेज बीन, ध्यान रखें। कीपिंग हिज प्रोमिसेस, वादा वचन का पालन करना माने कीप प्रोमिसेस होता है, तो keeping the keeping his promises. हम लोग जन जागरण के लिए 2020 तक सभाएं करते रहे थे। We had been holding meetings to awake the people by 2020.
वह इन बातों का गलत निष्कर्ष निकालती रही थी। ता रहा था, ती रही थी, रहा था, रही थी। आप देख रहे हैं सभी वाक्य इस तरीके के हैं जिनमें कि हम हैड बीन और वर्ब में आईएनजी लगा रहे हैं। She had been drawing wrong conclusions of these things. मैं साल भर धन के अभाव का अनुभव करता रहा था। I had been feeling the want of money. धन का अभाव, धन की कमी, द वांट ऑफ मनी, ठीक है ना, थ्रू आउट द ईयर। वे मेरी बुराइयों के प्रति चेतावनी देते रहे थे। They had been giving warning to my evil thoughts. वह आज सुबह से खेल रहा था। He had been playing since morning today. चुनाव में पार्टी कार्यकर्ता पंद्रह दिन तक जुलूस निकालते रहे थे। Party workers had been taking out the procession for fifteen days. तो ये सेंटेंस आप देख रहे हैं, अच्छे से भली भांति आप सीख रहे हैं। बालक पर्चे बांटते रहे थे। Boys had been distributing handbills. कारें इधर उधर दौड़ती रही थीं। Cars had been running to and fro. इधर उधर माने टू एंड फ्रो। निश्चित तौर से आप इस वीडियो को यदि पूरा देखेंगे तो किसी न किसी सेंटेंस में आप नई वोकेबलरी भी सीखते हैं, नई चीज़ें भी सीखते हैं जो आपको नहीं आती हैं। तो आप वीडियो को पूरा देख, देखा करें, क्योंकि हम इतने सेंटेंस जब देते हैं, एग्जाम्पल्स देते हैं, तो हम अच्छे एग्जाम्पल्स लेते हैं ताकि आप कुछ नया नया आपका वोकेबलरी का ट्रेजर भी, खजाना आपका बढ़ता रहे। दीपावली में कुछ लोग रात भर जुआ खेलते रहे थे। In Deepavali some people had been gambling, gambling माने जुआ खेलना, gambling for whole of the night. Bhajpa के नेता दो घंटे भाषण करते रहे थे। Leaders of BJP had been speaking for two hours. हमारी सेनाएँ कई महीने कश्मीर में लड़ती रही थी। सेनाएँ, our troops had been fighting in Kashmir for several months. बालक खेल के मैदान में दो घंटे से उछल कूद कर रहे थे। बॉयज हैड बीन फ्रिस्किंग, बच्चे जब उछल कूद करते हैं तो उसके लिए हम फ्रिस्किंग वर्ड यूज कर लेते हैं, on the ground for two hours. माली सुबह से पौधों को पानी दे रहा था। द गार्डनर, माली, ठीक है, हैड बीन वाटरिंग, पानी यानी वाटर होता है तो पानी देने की जो वर्ब होती है वो वाटरिंग हो जाती है, watering the plants since morning. मजदूर लोग समाजवादियों के पक्ष में अपना वोट डालते रहे थे। Labourers had been casting their votes, vote डालने को बोलते हैं कास्ट करना, वोट को कास्ट करना, तो casting their votes in favour of socialists.
अब हम देखते हैं Negative sentence. अभी तक आपने देखे अफर्मेटिव सेंटेंस, साधारण वाक्य कैसे बनाए। अब फिर Negative sentence होगा, केवल आपको कुछ नहीं करना है, जो हैड बीन होती है हैड बीन के बीच में आपको नॉट लगाना है, यानी हैड नॉट बीन इतना करना है, बाकी सब वही है पूरा। यानी सब्जेक्ट आप लिखेंगे, फिर हैड नॉट बीन, हैड और बीन के बीच में आपको नॉट लगाना है, फिर वर्ब में आईएनजी, फॉर सिंस का प्रयोग, टाइम फ्रेज है तो सभी सब्जेक्ट के लिए सेम नियम है। मैं चार घंटे से काम नहीं कर रहा था, यानी नेगेटिव हो गया तो I had not been working for four hours, ठीक है। वह सात बजे से नहीं सो रहा था, ही हैड नॉट बीन, यहाँ देखें आप हैड बीन के बीच में नॉट लगा है, फिर वर्ब में I N G sleeping since seven o'clock. हम दिल्ली में सन 1990 से नहीं रह रहे थे, we had not been living in Delhi since 1990। मैं सुबह से क्रिकेट नहीं खेल रहा था, I had not been playing cricket since morning. तो ये आपने देखा Negative sentence. अब देखें Interrogative sentence, ऐसे प्रश्नवाचक वाक्य जो साधारण होते हैं जिनमें नहीं या नॉट नहीं दिया होता है, तो सिंपली हमको क्या करना है, उसका स्ट्रक्चर हैड बीन जो रहता है, जब किसी वर्ब में दो शब्द होते हैं तो Interrogative sentence में एक शब्द सब्जेक्ट के आगे जाता है, दूसरा सब्जेक्ट के बाद रखा जाता है। यानी हैड बीन है तो हैड सब्जेक्ट के पहले आएगा और बीन सब्जेक्ट के बाद आएगा, और यहाँ नॉट भी हो तो फिर सब्जेक्ट के बाद नॉट आता है, उसके बाद बीन आता है। तो ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पर स्ट्रक्चर इस तरीके से बनाया गया है। हैड आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, फिर बीन आएगा। हैड सब्जेक्ट बीन, वर्ब में आईएनजी, फॉर सिंस का प्रयोग सभी सब्जेक्ट्स के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं यदि डब्ल्यू एच वर्ड आया है, व्हाट व्हेन वेयर का प्रयोग हुआ है, तो पहले हम डब्ल्यू एच वर्ड रखेंगे, फिर हैड आएगा, फिर सब्जेक्ट आएगा, इसके बाद बीन और वर्ब में आईएनजी फॉर सिंस का प्रयोग। क्या वह चार घंटे से काम कर रहा था? क्या वह चार घंटे से काम कर रहा था? तो आप देख सकते हैं इंट्रोगेटिव है, ये क्या लगा हुआ है, तो had he been working for four hours. क्या वह सात बजे से सो रही थी? Had she been sleeping since seven o'clock. देख सकते हैं आप स्ट्रक्चर को, उसी के अनुसार हमने वाक्य किए हैं। क्या हम दिल्ली में सन 1990 से रह रहे थे? Had we been living in Delhi since 1990। बच्चा दो घंटे से क्यों रो रहा था, यानी डब्ल्यू एच वर्ड का उपयोग हो गया, तो वाई पहले लिखेंगे, why had the child been weeping for two hours. तो ये Interrogative sentence हुए जो कि अफर्मेटिव है, अभी इनमें नहीं नहीं दिया है, परंतु आगे देखेंगे आप तो नेगेटिव Interrogative sentence जो कि नेगेटिव होंगे तो फिर हम हैड लगाएंगे, सब्जेक्ट लगाएंगे और नॉट सब्जेक्ट के बाद आ जाएगा। हैड सब्जेक्ट और फिर नॉट बीन हम लिखेंगे, बाकी सब वही है।
डब्ल्यू एच वर्ड है तो डब्ल्यू एच वर्ड, फिर हैड, सब्जेक्ट और इसके बाद में नॉट बीन और वर्ब में आई एन जी। इस प्रकार से हमको करना है यदि इंट्रोगेटिव नेगेटिव दोनों तरह का है। क्या मैं चार घंटे से काम नहीं कर रहा था? Had I not been working for four hours. क्या वह सात बजे से नहीं सो रही थी? हैड ही, सॉरी यहाँ पर लड़की है तो ये शी हो जाएगा। Had she not been sleeping since seven o'clock. क्या हम दिल्ली में सन 1990 से नहीं रह रहे थे? Had we not been living in Delhi since 1990। तुम सुबह से क्यों नहीं पढ़ रहे थे? क्यों आ गया डब्ल्यू एच वर्ड, तो वाई, फिर had you not been reading since morning. यहाँ नोट करने वाली बात आप एक चीज ये देख लें कि पास्ट परफेक्ट के, यानी पास्ट परफेक्ट जो हमने इसका वीडियो जारी कर चुके हैं उसमें आपने देखा कि उसमें जो रिपीटेड एक्शन होते हैं, कोई काम हुआ पांच बार छह बार हुआ तो रिपीटेड हुआ करता था वो, उसको हम past perfect continuous tense में भी व्यक्त कर सकते हैं। जैसे आप देख लें, ऐसा कंफ्यूजन न करें दिमाग में। He had tried six times to contact her, यानी कि उसने उसको, यानी कि किसी लड़के ने लड़की को, जेंट्स ने वुमेन को कांटेक्ट करने का छह बार प्रयास किया, किया था, ठीक है। He had tried six times to contact her. अब ये past perfect tense में है, हमने हैड का प्रयोग किया है और वर्ब की थर्ड फॉर्म में। इस सेंटेंस को हम past perfect continuous tense में भी लिख सकते हैं, जो रिपीटेड एक्शन है उसको इस प्रकार से, he had been trying to contact her, ठीक है, वह उससे कांटेक्ट करने का प्रयास कर रहा था, करता रहा था। तो इस प्रकार ये past perfect continuous tense में हो जाएगा। ये सेंटेंस देखें, she had tried many times to get the job there, उसने वहां जॉब लेने का कई बार प्रयास किया था। तो ये past perfect tense है, पर इस सेंटेंस को हम past perfect continuous में भी लिख सकते हैं। She had been trying to get the job there, वह वहां जॉब प्राप्त करने का प्रयास करती रही थी। तो ये past perfect continuous tense में हो जाएगा। तो आप बहुत अच्छे से past perfect tense, past perfect continuous tense सभी को सीख चुके हैं। थैंक यू पूरा वीडियो देखने के लिए। अभी तक आपने M.P.english classes को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी कर लें भाई, सब्सक्राइब करना फ्री है, कोई पैसा आपका नहीं लगना है। सब्सक्राइब आपके मोबाइल में देख सकते हैं, वीडियो के नीचे लिखा हुआ दिख रहा होगा, इसको आप टच करेंगे, टच करते ही व्हाइट कलर में बदल जाएगा इस प्रकार, तो फिर सब्सक्राइब चैनल हो चुका है। बगल में आपको बेल आइकॉन दिखेगी, घंटी दिखेगी, उसको जरूर टच करें। उसके टच करने से तीन ऑप्शन आएंगे, इसमें सबसे ऊपर का ऑप्शन ऑल आएगा, उस ऑल को आप टच कर देंगे तो तुरंत मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा वो आपके मोबाइल पर बिना आपके इंतजार किए नोटिफिकेशन के रूप में पहुंच जाएगा। तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकॉन दबाना बहुत जरूरी है, कोई आपका पैसा नहीं लगना है, सब कुछ फ्री है।
और भी इस तरह के वीडियो आपको देखने हैं MP english classes जो जुड़े रहिए और MP english classes की प्लेलिस्ट बना रखी है हमने अपने चैनल की। आप इस प्लेलिस्ट में यहाँ जाएंगे तो आपको writing skill, grammar related, text book related, अपनी क्लास वाइज रिलेटेड सारे वीडियो के लेसन मिल जाएंगे। हम बहुत प्रयास कर रहे हैं आपको अच्छे से अच्छी वीडियो बनाने के लिए। कोई भी प्रॉब्लम यदि आती है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हमें यदि आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो इनकरेज करें, लाइक और शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.